उत्राखंड में 31 मार्च को शक्ती परिक्षर पर अदालत ने लगाई रोग। उत्राखंड उचिन्यायाले की दो सदसिये खंड पीठ ने एकल पीठ के उस पैटले पर रोग लगा दी है। जिसमें कहा गया था कि हरीश रावत सरकार उत्राखंड वितान सभा में 31 मार्च को अपना बहुमत साबित करें। मोदी का ब्रसल्स में रेट कार्पेट पर स्वागत। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का बुद्धवार सुभा बेल्जियम के राजधान ही ब्रसल्स में हवाईयदे पर रेट कार्पेट पर स्वागत किया गया। यहां भार्तिय नागरिकों ने पूरे जोशो खरोश के साथ उनका अभिननन किया। विकास मंत्राले के प्रवक्ता विकास स्वरूप ने ट्पिटर पर लिखा देश में कदम रखने पर रेट कार्पेट बिच्छा। प्रसल्स पोचने पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का गर्म जोशी के साथ स्वागत किया गया। माल्या की ओर से 4,000 करोड देने की पेशकश कर्द नहीं चुकाने के मामने में फसे उद्योपती विजे माल्या ने किंग फिशर एरलाइन्स को दिये गई श्रण का निफ्तारा करने के लिए 4,000 करोड रुपे देने की पेशकश की है। ये जानकारी बुद्वार को सर्वोच न्यायाले में दी गई। यांच दल पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कॉंग्रेस नेता आनंद शर्मा ने कहा कि मोधी सरकार के विदेश नीती धुर्टी पून है। कॉंग्रेस संसर्द में इस पर प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी से जवाब मांगेंगी। सर्वोच न्यायाले ने कहा पंजाब हर्याना में निस्पक्षो कानून अधिकारियों के न्यूक्ती। न्यायाले ने कहा इन समितियों के अधिक्षितार राजियों के कानून सच्चिमों द्वारा की जानी चाहिए। सल्मान खान बने मामा, बहन अर्पिता ने बेटे को जन्म दिया। पॉलिवुट सूपर स्टार सल्मान खान बुधवार को मामा बन गया। मुंकी बेहन अर्पिता खान शर्मा ने बेटी को चन्म दिया। सलमान के भांजे का नाम आहिल रखा गया है। अर्पिता की शादी आयूशी शर्मा से नवंबर 2014 में हुई थी। ये दोनों का पहला बच्चा है। बार डांसर को चूने पर हो सकती है छे महीने की जेल। इसमें उद्व ने कहा कि इस मामले को लोकतांत्रिक तरीके से हल किया जाना चाहिए था। युवराज वोर्ड टी-20 से बाहर मनीश पांडे को जगा। सेमी फाइनल मुकाबले से पहले टीम इंडिया को बड़ा जटका लगा है। अनुभवी स्टार बल्लेबाज युवराज सिंग चोट के चलते बाहर हो गए है। उनकी जगे मनीश पांडे को शामिल किया गया है।